प्यारे बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में मैथ के वैसे सब्जेक्टिव क्वेश्चन का डिस्कस करेंगे जो कि आप लोगों के प्रीवियस ईयर में बहुत बार पूछा पूछा जा चुका है। तो हम उसी टाइप को आज डिस्कस करेंगे ताकि आप लोगों के जो आने वाले 2024 बोर्ड एग्जाम है इसमें भी समझिए कि पूछने का संभावना बहुत बहुत ज़्यादा है। तो हम वैसे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे ताकि आप लोगों को भी पढ़ के मज़ा आ जाएगा और समझिए कुछ टाइप से प्रत्येक ईयर में सवाल आप लोगों से पूछा जाता है। तो हम वैसे सवाल को बनाएंगे ताकि समझिए कि जो आने वाला बोर्ड एग्जाम है उसमें आप लोगों को अच्छा स्कोर हो सके। तो बिना टाइम का वेस्ट करते हुए आते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन पर। बस आप लोग क्या करिएगा कि जो क्वेश्चन आप लोगों को हम बनाएंगे वो करा के दो बार, तीन बार, चार बार आप लोग बनाइएगा। एग्जाम में देखिए आप लोग जब जाएंगे तो आप लोगों से सब का सब क्वेश्चन आप लोगों से बनेगा। बस वीडियो जो ही जाता है बस इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब आप लोग करके इसको आगे बढ़ा देना है दोस्तों के पास, ताकि वो लोग भी बढ़िया नंबर से पास हो पाए। तो चलिए हम यह से स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन को डिस्कस करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर वन है, आप लोग देख सकते हैं बाबू, बहुत ही प्यारा सवाल है, बहुत ही लॉजिक वाला सवाल है, ठीक है ना। इसमें थोड़ा सा क्या होगा, ये आप लोगों का आव्यूह का सवाल है, ठीक है ना। ये आव्यूह हम लोग का छूट गया है, ये आप लोगों का आव्यूह का सवाल है जो कि आप लोग देख रहे हैं। यही ए बी सी डी का मान हम लोगों से पूछा गया है और आप लोग क्वेश्चन बैंक उठा के देखिएगा, प्रत्येक साल इस टाइप का सवाल आप, आप लोगों से पूछता है कि ए बी सी डी का मान बताइए, एक्स वाई जेड का मान बताइए। तो हम चलिए इसको बनाते हैं। यदि आप लोगों से बन जाएगा तो आप लोग खुद से बनाइए, यदि नहीं बनता है तो चलिए अब ये से हम लोग बनाते हैं। देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसको बनाना है। तो आव्यूह में देखिए ये क्या दिया है, इक्वल टू का चिन्ह दिया है, बराबर का चिन्ह दिया है। तो देखिए आम देखिए पोजीशन इसमें जहाँ पर जवन चीज़ जिस जगह पर है वह इसके उस जगह के इक्वल के बराबर होता है। जैसे देखिए इस आव्यूह में सबसे फर्स्ट में क्या है, एहिजा ए माइनस बी है, और इस आव्यूह में सबसे फर्स्ट में क्या है, माइनस वन है, यानी ए माइनस बी का मान माइनस वन के बराबर होगा। तो हम लोग सबसे पहले लिख लेंगे ये चूंकि ए minus B equal to minus का वन हम लिख लिए। आप लोगों को मालूम चल गया ना कि हम ए माइनस बी बराबर माइनस वन कहाँ से लिखे, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन वन कर लेंगे। ओकरा बाद देखिए अब ए बी वाला टर्म आप लोगों को खोजना है, क्योंकि इक्वेशन बनाना है तो जब ए बी वाला संख्या रहेगा तो सॉल्व करने में आसानी होगा। तो एकरा में आप लोगों को दिखाई दे रहा है ए बी, तो एकरा में क्या है टू ए माइनस बी। तो इस पोजीशन को देखिए और इसमें उस पोजीशन को देखिए, ये टू ए माइनस बी है तो एकरा जगह पे का है जीरो है। तो एकरा मतलब बबुआ लोग कि हमनी के टू ए माइनस बी बराबर का हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, एकरा के इक्वेशन टू कर लेते हैं। अरे समझ में ना, पोजीशन पोजीशन वाला का इक्वल होता है, मतलब इसमें जवन जगह जवन चीज जहां पर है इस आव्यूह में उस जगह के इक्वल होगा, बस इतना याद रखना है। एहिजा का है टू ए माइनस सी है, तो अब इसमें आ जाइए, देखिए टू ए माइनस सी, तो एहिजा कितना है पाँच है, तो इसका मतलब बबुआ लोग कि हमनी के टू ए आ माइनस सी बराबर हमनी के क्या होगा पाँच होगा, तो एकरा के हम लोग इक्वेशन थ्री कर देंगे। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है, हम इक्वेशन थ्री कर देंगे। चलिए एहिजा हो गया। अब आ जाइए, एहिजा क्या है थ्री सी प्लस डी है, थ्री सी प्लस डी एक जगह पे क्या है तेरह है, तो हम एहिजा लिखेंगे बबुआ लोग कि थ्री सी आ प्लस डी हाँ बराबर क्या है हमनी के तेरह है। ये हम लोग का इक्वेशन का हो गया फोर हो गया। तो चार गो हम लोग इक्वेशन लिख लिए, ठीक है ना, इक्वेशन वन टू थ्री फोर ऐसे आप लोगों को लिख लेना है। अब ओकरा बाद देखना है कि समीकरण वन और टू को हल करेंगे। वन टू को ही क्यों हल करेंगे, क्योंकि एकरे में ए माइनस बी है और एकरों में ए माइनस बी है, तो वन और टू को हल करेंगे। तो देखिए वन और टू में दोनों में बी है और भी सेम है, खाली चिन्ह चिन्ह भी सेम है और जो टर्म है जो अक्षर है वो भी क्या है सेम है। तो हम एहिजा से क्या करेंगे बाबू, हम एकरा के लिखेंगे कि समीकरण वन, ठीक है ना, आप लोगों को इक्वेशन सॉल्व करने आता होगा क्योंकि आप लोग मैट्रिक में खूब पढ़े हैं। तो लिखिएगा समीकरण वन माइनस समीकरण टू, ऐसे आप लोगों को लिखना है। समीकरण वन माइनस समीकरण टू, वन में से टू को घटाना है। चलिए तो एहिजा है ए माइनस बी बराबर माइनस का हमने के वन दे दिया है, और यहाँ पर आप लोग देखेंगे बाबू कि टू ए माइनस का बी इक्वल टू क्या है जीरो है। चलिए एकरा के क्या करेंगे घटाना है, ठीक है ना, क्या करना है बाबू घटाना है। तो घटाव में चिन्ह बदल जाता है, देखिए हेजा माइनस है ना तो एहिजा प्लस हो जाएगा, हई माइनस हो जाएगा, हई माइनस हो जाएगा, ये प्लस बी माइनस बी खत्म हो जाएगा। A minus two A, A minus two A आप लोगों का माइनस ए बचेगा, समझ गए। हाँ माइनस वन माइनस जीरो क्या बचेगा, माइनस का वन बचेगा, तो माइनस माइनस कट जाएगा। तो फाइनली हम लोगों का ए का मान क्या आएगा, ए का मान वन आएगा, ठीक है ना। ए का मान हम लोगों का वन निकल चुका है, समझ गए ना, ए का मान वन हम लोगों का निकल चुका है। अब एहिजा से देखिए ध्यान से बाबू, अब हम क्या करेंगे बी का मान निकालना है। तो बी का मान निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि समीकरण वन में इस ए का मान रखेंगे, बी का मान निकल जाएगा। देखिए एहिजा हम लिखते हैं कि समीकरण वन में, समीकरण वन में ए का, हाँ ए का मान निकला हुआ है, समीकरण वन में ए का मान रखने पर, समीकरण वन में ए का मान रखने पर, चलिए समीकरण वन में क्या करते हैं हम लोग, ए का मान रखते हैं। तो ये ए का मान आया है वन, तो चलिए वन रख देते हैं। Minus B equal to minus का वन हमनी के हो गया। तो इस माइनस बी को इधर लाते हैं और एक रख इधर, कहने का मतलब है कि ई आ जाएगा एन ए और ई आ जाएगा एन ए। तो ऐसे करने से क्या हो जाएगा कि हमनी के बी का मान जो होगा वह दो मिल जाएगा, मिल जाएगा ना, बी का मान क्या मिलेगा, दो मिल जाएगा। तो ए का मान निकल चुका है, बी का मान निकल चुका है। अब बारी किसका है बउआ लोग, अब बारी है सी और डी का। देखिए समीकरण थ्री में यदि ए का मान रखेंगे तो सी निकल जाएगा। तो हम यह लिखेंगे कि समीकरण, समीकरण तीन में ए का मान रखने पर, समीकरण तीन में ए का मान रखने पर, हम लोग समीकरण तीन में क्या करेंगे, ए का मान रखेंगे। चलिए तो ये टू ए माइनस सी है, ठीक है ना। चलिए तो रखते हैं दो, ए का मान कितना आया है, वन आया है, वन लिख दिए, minus C equal to five. अब देखिए क्या करेंगे, ये वाला सी चल जाएगा इधर और ये वाला जो पाँच है आ जाएगा इधर, आ जाएगा ना। तो अब यहाँ से आप लोग देखेंगे बाबू क्या हो जाएगा कि जब ये पाँच इधर आ जाएगा तो माइनस हो जाएगा। तो ऐसे करने से हम लोगों का सी का जो वैल्यू होगा ये दो माइनस पाँच हो जाएगा, तो हमनी के सी का मान आएगा माइनस तीन आएगा। बिल्कुल सी का मान माइनस तीन आएगा क्योंकि ये इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, वो प्लस हो जाएगा, तो सी का मान क्या आएगा, माइनस तीन आएगा। अब बच्चा डी का मान, तो सी का मान एकरा में रखेंगे समीकरण चार में तो डी का मान निकल जाएगा। तो फिर हम यही लिखते हैं बाबू कि समीकरण चार में, समीकरण चार में सॉरी सी निकला है ना, सी रखेंगे तब ना डी निकलेगा। समीकरण चार में सी का मान रखने पर, समीकरण चार में सी का मान रखने पर, चलिए समीकरण चार में क्या करते हैं, सी का मान रखते हैं, थ्री सी प्लस डी है, ठीक है ना, क्या है, थ्री सी प्लस डी है, तो थ्री और सी का वैल्यू कितना आया है, माइनस का तीन, और एहिजा है हमने के प्लस डी, और ओकरा बाद क्या है हमने के तेरह है। तो चलिए ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का नाइन और प्लस का डी और बराबर हो जाएगा थर्टीन। ये माइनस नाइन उधर जाएगा बाबू, ठीक है ना, तो ये हमनी के जो डी का वैल्यू होगा तेरह और नौ कितना होता है, तेरह सात बीस और दो बाईस हो जाएगा, यानी डी का जो वैल्यू होगा वह हम लोगों का बाईस हो गया। तो आप लोग देख सकते हैं कि ए का मान, बी का मान, सी का मान और डी का मान, सब चीज़ का मान हम लोगों का निकल चुका है।
तो आप लोग एहिजा से समझ सकते हैं पूरा अच्छे तरीके से कि हाँ कैसे कैसे कौन चीज़ चीज़ कैसे हुआ है, समझ गए ना। देखिए आप लोगों को फिर से हम समझा देते हैं, जो ये ए माइनस बी था माइनस वन के बराबर हो गया, ये टू ए प्लस सी था पाँच के बराबर हो गया, फिर टू ए माइनस बी था जीरो के बराबर हो गया, थ्री सी प्लस डी था जो तेरह के बराबर हो गया, और इसी को लेके हम सॉल्व किए हैं, ठीक है ना। जैसे आप लोग देख सकते हैं घटाने पर यह घटा तो घटा तो यह माइनस ए आ जाएगा, ये माइनस वन आ जाएगा, ए का मान वन हो गया, ए का मान वन आप लोग एकरा में रखेंगे तो ये इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा तो बी का मान दो हो जाएगा, बी का मान आप लोग एकरा में दो रखेंगे, ठीक है ना, बी का मान एकरा में सॉरी बी का मान दो रखेंगे तो तेरह में से दो गया, तेरह में से दो गया ग्यारह, और एक मिनट रुकिए, बी बराबर टू है, ठीक है ना, तो बी बराबर टू है और ए बराबर कितना है वन आया है। यदि ए का मान हम लोग एकरा में रखेंगे तो कितना हो जाएगा, ये दो हो जाएगा, दो तो पाँच में से सॉरी दो माइनस पाँच तो माइनस तीन, सी का मान तो माइनस तीन है, और सी का मान माइनस तीन रखेंगे तो तितरी के नौ हो जाएगा, तेरह और नौ कितना हो जाएगा बाईस हो जाएगा। यदि हम लोग बी का मान दो एकरा में रखते हैं, सॉरी बी तो एकरा में भी नहीं के है, सही है बिल्कुल, ठीक है ना। तो आप लोग समझ गए कि हाँ ये सवाल आप लोगों का कैसे बना है, तो आप लोग ऐसे ही बनाइएगा। आगे चलते हैं बाबू, चलिए ये आप लोगों का इंटीग्रेशन से सवाल है, देख सकते हैं सेक एक्स का इंटीग्रेशन, जो कि बहुत बार आप लोगों का मॉडल पेपर हो गया चाहे कुछ भी हो गया, आप लोगों के वहाँ पर ये सवाल पूछा जाता है सेक एक्स का। चलिए एकरा का हम लोग बनाते हैं, ठीक है ना, सेक एक्स को हम लोग बनाते हैं। देखिए सेक एक्स को बनाने के लिए क्या होता है ना कि एकरा में हमनी के कुछ मल्टीप्लाई करना होता है। मल्टीप्लाई क्या कि यह लिखना पड़ेगा आप लोगों को कि अंश तथा हर में, समझ गए ना, लिखना पड़ेगा अंश तथा, अंश तथा हर में, अंश तथा हर में sec x plus tan x, ठीक है ना, sec x plus tan x से गुणा करने पर, ये आप लोगों को इतना सा कष्ट करना पड़ेगा, ठीक है ना। अंश तथा हर में ये आप लोगों को लिखना पड़ेगा कि sec x plus tan x ले गुना करने पर, इतना यदि आप लोग लिख देते हैं तो ओकरा बाद जो क्वेश्चन है वह क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। चलिए देखिए कैसे, आई बराबर इंटीग्रेशन, चलिए सेक एक्स है ना, ये लिखते हैं सेक एक्स, आ एकरा में क्या करेंगे, गुना करेंगे, गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, सेक एक्स और प्लस का टेन एक्स हो जाएगा। चलिए और नीचवा देखिए क्या हो जाएगा, नीचवा भी हमनी के हो जाएगा सेक एक्स और प्लस के टेन एक्स। ये आप लोगों को इतना सा तनी सा बात आप लोगों को याद रखना पड़ेगा, समझ गए। ये सेक एक्स का इंटीग्रेशन करने का लॉजिक होता है कि आप लोगों को sec x plus tan x ले गुना ऊपर नीचे करना पड़ेगा तभी हो पाएगा। तो ये आप लोगों को थोड़ा सा, ठीक है ना, याद करना पड़ेगा। चलिए तो हम लोग गुना कर दिए हैं। गुना करने के बाद अब देखिए क्या करते हैं बाबू, अब कहानी का असली यही जैसे स्टार्ट होता है। ये सेक से आप लोग एक में गुना करेंगे, गुना करेंगे तो सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा और प्लस एहिजा हो जाएगा सेक एक्स आ इंटू हो जाएगा टेन एक्स हो जाएगा ना। आ ओकरा बाद ये नीचे तो आप लोगों का ज्यों का त्यों रहेगा सेक एक्स आ प्लस का टेन एक्स, ये आप लोगों का ज्यों का त्यों रहेगा। अब देखिए नीचे वाले को मानेंगे ना, ऊपर वाला फटाक से आ जाएगा, आप लोग देखिएगा, समझ गए ना। नीचे वाले को हम लोग मानेंगे, ऊपर वाला आ जाएगा। चलिए हम क्या करते हैं, एहिजा माना करते हैं कि माना एहिजा हम सेक एक्स आ plus tan x, sec x plus tan x को हम लोग क्या करेंगे, हम लोग टी मानेंगे। चलिए सेक का डीसी क्या होता है, सेक का डीसी होता है सेक एक्स आ इंटू का टेन एक्स आ प्लस टेन का डीसी क्या होता है बबुआ लोग, टेन का डीसी होता है सेक स्क्वायर एक्स हो गया। और यह एक्स के सापेक्ष हो रहा है तो डी एक्स हो जाएगा और इसमें टी होगा तो इसमें डी टी हम लोगों का आ जाएगा। तो आप लोग देख रहे हैं ना कि sec x into tan x और सेक स्क्वायर है और यहाँ डी एक्स, इस सारा चीज़ आप लोग देख रहे हैं ना, इस सारा चीज़ आपका किसके बराबर आ गया, डी टी के बराबर आ गया, ठीक है ना। किसके बराबर आ गया बबुआ लोग, हम लोगों का डी टी के बराबर आ गया। चलिए अब एहिजा से क्या करेंगे, आप लोग ध्यान से देखिएगा कि अब इसमें आप लोग दिखाई दे रहा है ना, सॉरी एहिजा डी एक्स छूट रहा है, आप लोग डी एक्स लिख लेंगे, ठीक है ना। चलिए एहिजा डी एक्स है तो आप लोग एक चीज़ देख रहे हैं सेक स्क्वायर एक्स और sec x into tan x और डी एक्स, ये इसका देखिए इस सब सेम टू सेम है कि नहीं, ये सब सेम टू सेम है। सेक स्क्वायर एक्स और sec x into tan x, इस सब का सब का है सेम है, तो इसका मान किसके बराबर है, डी टी के बराबर है। तो हम यही लिखेंगे आई बराबर इंटीग्रेशन, है ऊपरवा वाला सब डी टी के बराबर है, ऊपरवा वाला सब डी टी के बराबर है, तो ऊपरवा हमनी के का आ गया, डी टी आ गया। और ओकरा बाद देखेंगे नीचे बस sec x plus tan x है और इसका मान हम लोग टी माने हैं, तो एहिजा हम क्या करेंगे, टी लिख देंगे। तो अब आप लोग एहिजा से बाबू लोग ध्यान से आप लोग देखेंगे कि वन बाई टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, वन बाई टी का इंटीग्रेशन लॉग टी और प्लस का सी होता है। तो आई बराबर एहिजा देंगे लॉग और एहिजा मोड़ दे देंगे, टी का मान क्या है sec x plus tan x, तो एहिजा हमनी के बैठा देंगे कि सेक एक्स और प्लस के टेन एक्स और प्लस के सी। तो ये आप लोगों का क्या हो गया बबुआ लोग, ये आप लोगों का राइट आंसर हो गया। तो आप लोग देख ले, देख लिए ना कि कैसे इंटीग्रेशन होता है सेक एक्स का, एकदम बारीकी से आप लोग बता दिए। तो आप लोग एक के दो बार चार बार आप लोग बनाइएगा, आप लोगों से हंड्रेड परसेंट बाबू बनेगा, ठीक है ना। और ऐसे सवाल एग्जाम में खूब आते हैं, खूब आते हैं, खूब आते हैं, इतने आते हैं, समझिए कि आप लोग यदि इसको कर लेते हैं तो आप लोग का रिजल्ट जो है अच्छा आ जाएगा। चलिए अगला सवाल है कि वन बटा एक्स लॉग एक्स। तो इस सवाल में बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं ना कि सर एकरा में मानना का है, पते नहीं चलता एकरा में मानना क्या है। देखिए इंटीग्रेशन में जो होता है ना ये प्रतिस्थापन विधि, तो आप लोगों को इसमें डीसी जो है ना वह तगड़ा होना चाहिए। जैसे आप लोग देखिए बाबू, आप लोगों को हम बताते हैं, एकरा में तो दुइये गो चीज़ है, एगो वन बटा एक्स है लॉग है, तो क्या वन बटा एक्स का डीसी लॉग होता है? कहिएगा ना सर। तो अब क्या होता है, लॉग एक्स का डीसी वन बटा एक्स होता है, तो लॉग एक्स को मानेंगे, एकदम आसान है। तो चलिए ये क्या करते हैं, माना चालू करते हैं। माना यही हम लोग लॉग एक्स को टी मानेंगे। चलिए टी क्यों माने मालूम चल गया ना, लॉग एक्स का डीसी करेंगे तो वन बटा एक्स हो जाएगा और यही लग जाएगा डी एक्स और यही हो जाएगा हमनी के डी टी। एकरा के घेर देंगे, ये घेर चुका है। अब चलिए यहिया से हमनी के आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन में आ जाते हैं। हम लोग लिमिट भी चेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हम लोग चाहेंगे तो लिमिट भी चेंज कर सकते हैं, वरना हम लोग ऐसे भी छोड़ सकते हैं। आप लोग को दोनों तरीका हम बतलाएंगे, अभी बिना लिमिट के बतलाते हैं। चलिए तो इंटीग्रेशन एहिजा हो गया दो आ एहिजा दिया है तीन, और ओकरा बाद आप लोग ध्यान से देखिएगा आई सॉरी वन बटा इस लॉग एक्स का मान कितना माने हैं, टी माने हैं, और वन बटा एक्स और डी एक्स, देखिए इसको घेर रहे हैं, ठीक है ना। देखिए वन बटा एक्स डी एक्स, ठीक है ना, वन बटा एक्स डी एक्स, वन बटा एक्स डी एक्स का मान क्या रखेंगे, डी टी रखेंगे। चलिए वन बटा टी है तो क्या हो जाएगा, वन बटा टी है तो हमनी के लॉग टी हो जाएगा, अब प्लस का तो सी देना नहीं है क्योंकि निश्चित समाकलन है। तब का दिया आएगा, तब एकरा में दिया आएगा लिमिट, ठीक है ना, कितना है दो से तीन है। तो अब ध्यान से देखिएगा कि भाई जो दो से तीन है ना, ये टी के लिए नहीं है, ये एक्स के लिए है। तो यही क्या करेंगे, लॉग टी का मान क्या है, टी का मान हमनी के लॉग एक्स है, तो यह लॉग एक्स लिख दिए और ओकरा बाद जो है हमनी के ये लिमिट है हिजा दे देंगे दो से तीन हो गया। अब ओकरा बाद आप लोगों को आ जाना है इधर, ठीक है ना, कहाँ आ जाना है बउआ लोग, आप लोगों को इधर आ जाना है।
इधर आने के बाद अब आप लोग देखिए कि आई बराबर एहिजा आप लोगों का चल रहा है लॉग और एहिजा चल रहा है लॉग एक्स और लिमिट में आप लोगों का चल रहा है दो से तीन, यही ना चल रहा है। चलिए मान एकरा में हम लोग क्या करते हैं, रखते हैं। चलिए लॉग आ एकरा में लॉग एहिजा तीन आ माइनस एकरा में लॉग और एकरा में लॉग और एहिजा हो जाएगा टू। ये हम लोग का हो गया, ठीक है ना। ये आप लोगों का फाइनली इतना आप लोग आंसर छोड़ सकते हैं, समझ गए ना। ये आप लोगों का इतना राइट आंसर हो गया। तो देख रहे हैं ना कितना आराम से कितना प्यार से सवाल बन रहा है, घबराना नहीं है, समय अभी भी इतना है कि हम लोग रिजल्ट अच्छा ला सकते हैं, ठीक है ना। दो तीन महीने समय है तो ये कम समय नहीं है, एक बहुत ज़्यादा समय है, बट एकरा में एक प्रॉपर तरीका से तैयारी करेंगे तो रिजल्ट बेहतर हो जाएगा, समझ गए ना। क्या पढ़ना है अब वह पढ़ना है जो एग्जाम में बहुत बार पूछता है, और वो करे के पाँच बार दस बार बनाना है तो मज़ा आ जाएगा, समझ गए ना। तो ये आप लोग का क्या हो गया बाबू लोग, राइट आंसर हो गया, समझ गए ना, क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल आप लोग देख रहे हैं कि एकरा में x का मान निकालना है हम लोगों को, ठीक है ना। X का मान निकालना है तो अब एकरा में क्या करना है, मल्टीप्लाई करा दीजिए। देखिए एकरा से एकरा में मल्टीप्लाई होगा तो x ले और टू एक्स में मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस चार से दो में गुना होगा तो चार दूनी आठ हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, माइनस आठ को आप लोग उधर विदा कर दीजिए तो टू एक्स स्क्वायर बराबर आठ हो जाएगा, दो से आठ जाएगा चार बार में तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, चार ही रहेगा, और x बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट में चार हो जाएगा। तो x बराबर क्या हो जाएगा बउआ लोग, प्लस माइनस हमनी के दो होगा। तो आप लोग देख रहे हैं ना कितना बढ़िया से आ गया, x बराबर क्या आ गया, प्लस माइनस दो। और साइड में जब दो नंबरिया में आएगा तो आप लोग है सब और या ये आप लोग दे देंगे, जहाँ आंसर आएगा वो या इसलिए दे दीजिएगा, समझ गए। चलिए ये सवाल है, एकरा में एक्स वाई का मान बताना है, समझ गए ना। क्या करना है बाबू लोग, एकरा में आप लोगों को एक्स वाई का मान बताना है। चलिए बोले ना पोजीशन देखना है, है टू एक्स माइनस तीन, देखिए हेहिजा दो है, क्या है दो है, तो हेहिजो दो है, चलिए सही है। हेहिजा तीन है तो हेहिजो तीन है, सही है, क्या है सही है। अब हेहिजा टू एक्स माइनस तीन है, हेहिजा तीन है, तो यानी कहने का मतलब है बबुआ लोग कि हमनी के टू एक्स माइनस तीन का मान केकरा बराबर होगा, तीन के होगा। तो हमनी के टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा, माइनस तीन जाएगा उधर तो तीन तीन कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। दो से छः जाएगा तीन बार में तो x का मान कितना हो जाएगा बाबू बोलो, तो x का मान हमारे के तीन हो जाएगा। तो x का मान यस तीन आप लोगों का निकल गया। अब बचा ई वाई, तो आप लोग को दिखाई दे रहा है कि ई वाई है, यही जब पाँच है, तो एकरा मतलब कि इसलिए y का जो मान है वह हमनी के पाँच हो जाएगा। तो x का मान y का मान कितना आराम से कितना बढ़िया से निकल गया, निकल गया ना, कोई दिक्कत हुआ, कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए तो आज की इस वीडियो में पांच सवाल को ही रहने देते हैं। आप लोगों को यदि यह सीरीज बढ़िया लगा होगा, क्वेश्चन बढ़िया लगा होगा, तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि नहीं सर ये पांचों क्वेश्चन करके मज़ा आ गया। ऐसे ही आप लोग पा-, ऐसे ही आप पाँच क्वेश्चन दस क्वेश्चन करा दीजिए जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, जिसका आने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है, कौन सा कंसेप्ट आएगा, अब वही पढ़ना है ना जो आएगा, क्योंकि एग्जाम में बाबू देखिए कहर मचाना है, तूफानी हवा लाना है, नंबर कबारना है, तो आप लोगों को अब उस चीज़ पर फोकस करना पड़ेगा जो चीज़ आता है, ठीक है ना, और वो करे के पाँच बार दस बार बनाना है, क्योंकि अभी आप लोग नए नए हैं, समझ गए ना, कंसेप्ट आप लोग एग्जाम में जाकर भूल जाते हैं। तो पाँच बार दस बार जब बनाइएगा तो एकदम दिमाग पे आप लोगों का एकदम फिक्स हो जाएगा, सेट हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए इसको आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा और आप लोग इस वीडियो को खूब शेयर करिएगा। जय हिंद।